तो आज हम चर्चा करेंगे हिंदुस्तान के भाई की मूवी यानी सलमान भाई की movie Antim the final truth movie के बारे में। बहुत बड़ा नाम रख रखा है। अब यार ये रिव्यू करते करते मतलब मुझे काफी टाइम लग गया क्योंकि मैं ठीक नहीं था, मेरी हालत खराब थी, मानसिक रूप से मैं काफी ज्यादा परेशान चल रहा था। होता है ना, हंसते हुए चेहरे के पीछे जरूरी नहीं, क्या बोल रहा हूं मैं, मतलब कि हंसता हुआ चेहरा उसके पीछे काफी सारे राज छुपे होते हैं। कुछ भी यार, कुछ भी फेंक रहा हूं मैं, खैर इस पे नहीं आते हैं, अपने मुद्दे पे, मतलब मूवी पे, मूवी पे फोकस करते हैं। देखो यार, जो फैन है थोड़ा कंट्रोल करना, अगर कोई बात बुरी लग जाए तो। मुझे ना फैन लोगों से बड़ा डर लगता है यार, क्योंकि एक तो सलमान खान, सलमान खान के जो फैन है और शाहरुख खान के जो फैन है, कुछ बात हुई नहीं, थोड़ा बहुत बोला नहीं कि बस हाँ भैया डिसलाइक पे डिसलाइक और गालियों पे गालियां पड़नी स्टार्ट हो जाती है। मैंने आज तक कुछ बोला नहीं है, मैंने देखा है, उस उस बिहाफ पे बोल रहा हूं मैं। तो अब इस मूवी की कहानी की चर्चा कर लेते हैं। देखो काफी लोगों को उम्मीदें थी कि मूवी बहुत अच्छी आएगी, काफी लोग इसका वेट भी कर रहे थे और जो ऑब्वियसली जो फैन है उनको तो मूवी बहुत ज्यादा पसंद आई भी होगी। खैर अभी बात आते हैं, करते हैं इस चीज के ऊपर। स्टोरी इस मूवी की देखो यार कुछ खास नहीं है, सिंपल शब्दों में अगर वो बताऊं तो एक व्यक्ति मुजरिम मतलब कि क्रिमिनल बनता है, भाई बनता है, फिर उसको रोकने के लिए एक पुलिस वाला आता है और रोक देता है। बस सिंपल सी कहानी है। हमने ये कहानी पता नहीं कितनी सारी मूवीज के अंदर सुन रखी है, देख रखी है। तो मूवी की स्टोरी उसमें ऐसा कुछ नया है ही नहीं, आपको कुछ अलग मिलेगा ही नहीं, बहुत प्रिडिक्टेबल है, बोर कर देती है, सीरियसली बोर कर देती है। ऐसा कुछ भी आपको नहीं लगेगा जहां ट्विस्ट एंड मतलब टर्न एंड ट्विस्ट आए हो, कोई सस्पेंस हुआ हो, ऐसा कुछ नहीं है। लास्ट को देखकर, हाँ जो लास्ट वाला सीन था इस मूवी में वो ठीक था कि जहां पर लगता है कि यार हम ये थोड़ा सा सोचा नहीं था, बट कहीं ना कहीं गैस हो जाता है कि यार ये कुछ ना कुछ तो होना है, ऐसे सिंपल तो खत्म करने से रहे। तो लास्ट वाली जो इसमें सीन आता है उसके ऊपर आप थोड़ा बहुत गैस लगा लेते हो, बट नहीं भी लगाते हो तो वो इतना कोई सरप्राइज नहीं करता है आप लोगों को। अब देखो यार, मैं अपना एक पर्सनल एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। जब भी आप कोई मूवी देखने जाते हो, आपका पर्पस क्या होता है मूवी देखने का? यही होता है ना कि यार उस मूवी को देखेंगे, एंटरटेनमेंट मिलेगा हमको, और यही रीजन होता है कि हम अपनी फैमिली के साथ वो मूवी देखने जा रहे हैं। और क्या होता है अगर आप उस मूवी को ही देख रहे हो और वही आपको, मतलब आप तो पहले ही फ्रस्ट्रेट हो, ऊपर से वो मूवी और फ्रस्ट्रेट कर दे तो यार गुस्सा तो आता है ना। अब यार ऐसा इस मूवी के साथ हुआ मेरे साथ, मतलब अभी आते हैं उस चीज के ऊपर भी मुझे बात करनी है। आ, देखो यार काफी सारे जो होते हैं ना वो लॉजिक ढूंढ रहे होते हैं मूवी में, मैं उनमें से नहीं हूं जो लॉजिक ढूंढूं। मैं एंटरटेनमेंट के लिए जाता हूं तो एंटरटेनमेंट मिलता है तो मुझे वो अच्छा लगता है। अब यार देखो यार, मूवी का पर्पस होता ही क्या है कि हमें वो चीजें दिखाए जो रियल लाइफ में पॉसिबल नहीं हो सकती। ऐसे ऐसे एक्शन हमें उसके अंदर देखने को मिलते हैं या फिर ऐसी ऐसी घटनाएं उसके अंदर देखने को मिलती हैं। काफी सारी जो मूवीज में होती है, जो इमेजिनरी जो मूवी बनाई जाती है ऐसी मूवीज के अंदर, तो उसमें लॉजिक ढूंढना तो मुझे कोई भी उसमें मतलब तुक ही नहीं लगता कि यार आप जाके लॉजिक ढूंढो। नहीं भाई, वो मूवी है, आप उसमें एंटरटेनमेंट ढूंढने गए तो एंटरटेनमेंट ढूंढो, लॉजिक वॉजिक मत ढूंढो। फिजिक्स और ये जो साइंस है ये इसको तुम अलग रखो ना यार, यहां पर मत घुसेड़ो उस चीज को। तो ये मैं करता हूं, मैं कोई लॉजिक नहीं ढूंढता हूं इसके अंदर। बावजूद इसके मैं एंटरटेनमेंट के लिए जाता हूं। तो जब अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूं, जब ये मूवी देख रहा था यार, मैं अपना फोन निकाल के बैठा हूं मूवी देखते देखते और अपना फोन चेक कर रहा हूं यार कोई मैसेज आया कि नहीं आया, या फिर कोई पोस्ट है या नहीं है। सोच रहे हो मतलब वो कब ये हरकत करेंगे हम। अगर कोई मूवी इतनी ज्यादा इंटरेस्टिंग है कि हम उसके अंदर खोए हुए हैं तो ऑब्वियसली हम अपना फोन कभी नहीं निकालेंगे। मेरे साथ मैं ये चीजें फील करता हूं कि मैं अपना फोन कब निकाल रहा हूं, उबासी कब ले रहा हूं, या इधर उधर ध्यान कब दे रहा हूं कि भैया कौन उठ के जा रहा है कौन उठ के नहीं जा रहा। तो ये सब चीजें हम कब देखते हैं, तब यही देख रहे होते हैं कि यार ये मूवी तो हमें खुद पका रही है। तो ऐसा हुआ मेरे साथ सच में। आ, ये आपका अपना ओपिनियन हो सकता है कि आपने इस मूवी को एंजॉय किया होगा, सीटी सूटी बजाई होगी, चिल्लाए होंगे। हाँ ऑब्वियसली दर्शक थे ऐसे जिन्होंने सीटियां बजा रहे थे, चिल्ला भी रहे थे, वो एक अलग ही एक्सपीरियंस होता है जब आप हॉल के अंदर देखते हो। मुझे वैसा फील नहीं हुआ यार। और जब ये मूवी शुरू हुई थी तो स्टार्टिंग में तो इसने अपना इंटरेस्ट क्रिएट किया था, लेकिन थोड़ी देर बाद इसका इंटरेस्ट एकदम धड़ाम से नीचे आगे गिरता है। स्टार्टिंग की जो शुरुआत जो शुरुआत होती है मूवी की, कहानी हमें दिखाई जाती है, तो लगता है कि यार हाँ यार इसमें एक अच्छा सा अपने एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा, वो वो नहीं मिलता बाद के, मतलब जितना हम उम्मीद शुरुआत में लगा लेते हैं तो वहां हमें निराशा होती है। और अब एक्शन की बात करूं तो देखो यार, एक्शन इस मूवी में ना के बराबर है यार। कहीं पर भी मुझे कोई इतना ढंग का एक्शन नहीं देखने को मिला। जितने भी थे इसके अंदर एक्शन, खासकर सलमान खान ने जिन्होंने एक्शन जिसमें इनके दिखाए गए हैं वो बहुत ज्यादा स्लो लगे मुझे। मतलब उनकी जब वो किसी गुंडों की पिटाई कर रहे थे, बिल्कुल नॉर्मल यार, बिल्कुल नॉर्मल, और वो चल भी मतलब इस तरीके से मार रही है लोगों को जैसे कि मतलब एहसान हो रहा है वहां। मैं बोलना नहीं चाहता यार, अब मुझे मैं कह रहा हूं ना, मुझे डर बड़ा लगता है यार फैन लोगों से। अब वो आएंगे मेरे को गालियां देने शुरू कर देंगे, अबे तूने इतना कुछ बोल दिया यार इस मूवी के बारे में, तुझे पता क्या है मूवी देखने का। तुम्हारी नजरों में नहीं पता होगा यार मुझे मूवी देखने का, बट मैं अपना ओपिनियन शेयर कर रहा हूं, आपका अपना हो सकता है भैया ओपिनियन। आपको शायद वो एक्शन पसंद आए होंगे, मुझे वो पसंद नहीं आए। मुझे मूवी का इसमें जो स्टोरी है वो इतनी अच्छी नहीं लगी, शायद आप लोगों को अच्छी लग सकती है। तो ये कमियां है इस मूवी की। परफॉर्मेंस ठीक ठाक है इस मूवी में। अब बात करें कि अच्छा क्या है, इतनी सारी तो बुराइयां मैंने स्टार्टिंग में गिना दी, जिन्होंने भैया डिसलाइक मारना होगा अब तक तो मार के जा चुके होंगे, गाली भी लिख के जा चुके होंगे। हाँ अच्छाई की बात करें तो देखो यार, मूवी कहीं कहीं इमोशनल कर देती है, कहीं कहीं पर भी वो ब्रेक आता है यार, इमोशनल यहाँ पर हुए फिर थोड़ी देर बाद नहीं हुए, फिर बोर होने लग जाते हैं, तो वो इसमें ब्रेक लगता है कहीं कहीं पर भी।
मूवी के अंदर जो एक फैमिली वैल्यू जो दिखाई जाती है वो सच में काफी ज्यादा मुझे पसंद आई, बहुत पसंद आई मुझे वो सच में। जो मूवी के अंदर जो माँ बाप के प्रति जो एक बेटा अपने पिता के लिए जो फील कर रहा है वो यार सच में टच कर गई वो चीज़ तो मुझे, इसके लिए तो मैं झूठ नहीं बोलूंगा। एक और चीज़ जो इसके अंदर किसानों का मुद्दा इसके अंदर दिखाया गया कि किसानों को अपनी फसल के दाम नहीं मिल रहे हैं, जो एक रियलिटी है एक्चुअल में जो चीज़ होती है वो जो इन्होंने दिखाई ना वो भी सच में यहाँ टच करती है वो चीज़। अभी भी जो ये बात बोल रहा हूँ तो रोंगटे से खड़े हो रहे हैं कि यार हाँ वो चीज़ मुझे अच्छी लगी। इसके अलावा इस मूवी में एक जो मैसेज हमें कन्वे करते हैं कि आपके हालात आपको बुरा बना देते हैं, तो अपने हालातों को दोष मत दो कि यार मेरे तो हालात ऐसे थे कि मैं बुरा बन गया। इसके अंदर जब सलमान खान बोलते हैं कि मेरे भी तो हालात बुरे थे, लेकिन मैं बुराई के रास्ते पे ना चल के अच्छाई के रास्ते पे चलकर अपने आप को एक पुलिस ऑफिसर बनाया। तो ये इंसान के हालात डिसाइड नहीं करते हैं कि आप क्या बनेंगे क्या नहीं बनेंगे, या आप खुद डिसाइड करते हो। आपके हालात बुरे हैं तो आप मेहनत करें, आप अच्छे रास्ते पे चल सकते हैं। तो ये वाली चीजें मुझे काफी ज्यादा पसंद आई हैं। ये मूवी का जो ये जो चीजें दिखाई गई हैं, सच कहूं तो यही मुझे पसंद आया है और इसी के बिहाफ पे मैं खुश हूं कि मैंने ये मूवी मूवी देख ली मैंने। अब मुस्कुराहट तो कुछ और ही कह रही है मेरी। अब जो जिन्होंने मैंने कहा ना, जिन्होंने डिसलाइक मार रहे थे वो तो भैया मार के जा चुके हैं और गाली भी लिख के जा ही चुके हैं। तो ये लेट हो गया यार मूवी का रिव्यू करने में, क्योंकि मैं थोड़ा सा टाइम लगता है यार इसको, मतलब एक होता है ना कि यार एक तो मोटिवेशन वैसे ही अपन का घटा पड़ा है बिल्कुल, चैनल की हालत देख कर भी और अपनी भी हालत ही खराब हुई पड़ी है। तो खैर उस मुद्दे पे नहीं जाते हैं, अपना यहाँ पर फोकस करते हैं। आ, मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा फोर आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करो यार, थोड़ा बहुत कर दिया करो। मैं भी वार्तालाप करने के लिए बैठा ही रहता हूं कि कोई कमेंट आ जाए मैं उसको रिप्लाई कर दूं, बट कमबख्त तो करते ही नहीं हो। <laughs> तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। और आप अगर सलमान खान के फैन है तो डेफिनेटली आप ये मूवी देखोगे। जो है कि भैया हम देख सकते हैं नहीं देख सकते, तो फैमिली के बिहाफ पे आप जा सकते हो, बच्चों के साथ देख सकते हो। वैसा कुछ सीन है क्या? आ, हाँ एक है, बट इग्नोर करना उस चीज को। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।